लंबे इंतजार के बाद 28 जून से विश्रू प्रेजिद महाकालेश्वर ज्योति लिंक का दर्बार शर्धालू के लिए खूल दिया गया है। अच्छी विश्रू प्रेजिद महाकालेश्वर ज्योति लिए खूल दिया गया है। बहुत अच्छी विश्रू मंदिर समयति वालों ने कर रहा कि सबके प्रोपर डिस्टेंस मेंटीन और महाकाल मंदिरों सबके सेटिफिकेट के बाद ही अंदर आने दे रहें। इस विश्रू के लिए में महाकाल मंदिर समयति को धन्यवाद गयापित करना चाहिए। अच्छी विश्रू कोविट की प्रोटोकॉल से हुए हैं सारा मतला वैक्सिनेशन का अपका होना चाहिए और आपके पूरे परमीशन होनी चाहिए। पूरा प्रोटोकॉल फोलो किया गया है और बहुत टाइम सी आई हुए हूं में यहां पर और आज 28 तारिक है तब खुला है कम सब 15-20 दिन से वेट था कि महाकाल खुलें और दर्शन हो तो महाकाल के दर्शन आज हुए हैं जाके इतने टाइम बाद तो काफी अच्छा से करीब 80 दिन हो गए हैं और असी दिन में आज प्रांगन खुला प्रामंदिर का बाबा का भक्त जन जो है दर्शन के बड़ा विलाशी थे और किसकी मनोकामना होई हुए बाबा के दर्शन चालू हो गए हैं आज से 28 तारिक है सम्मार का दीन है बहुत बाबा का दीन है औ और विवस्ताब जो है वो भी सब बड़े आचल रही है सुबह सो लोगों के दर्शन वालों की भक्तों की लाइन भी लगी हुई है वो सब यक्सिनेशन जो लगे में उन लोगों को सेटिपिक्ट के साथ में अंदर चोड़ रहा है वो सब आनलाइन बुकिंग करा क्या है जिसको आफ लाइन आया है जो लोगों को भी यहां इंटरिजिंट टेस्ट होगा उनको भी दर्शन के लिए छोड़ दे जाएगा इसके अलावाद 200-2001 कान की जो रशीद होती है अपने वी आईपी वो भी यहां चालू कर दी है तैकि उसको भी लेके अंदर दर्शन कर सक सब व्री करोना के करने सब ब्रा धूर अपने महाकाल के जिसको भी दर्शन करने का सब भाघ कमिला है मार्च के महने के बाद बहा बाबा समय निकल गया उज्जेन में बाबा महाकाल के दर्सन नी हो ये बहुत अपने आप में मन में कचोटता भी था वो दुख भी देता था और ये दुख डबल तब हो जाता जब मैं स्वयम या कोवीट का मंत्री होने के नाते से कई सारे दर्सनार थी स्रधालू भक्त दे कि दर्सन करने के साथ ही हमारे लिए जो वरतमान में कोवीट की दूसरी लेहर पे माननी मुख्यमंत्री और प्रधान मंत्री के सफल नेतरफस जो हमने एक बड़ी बाधा पार की है परमात्मा करें आप तीसरी बाधा आए नी और वावा महकाल सब की रक्षा करें यही काम ना करते हुए और जितना बनपड़ा जैसी सेवा हमने करने का प्रयास किया है उसमें कोई तूटी हुई तो बावा च्हमा करें लेकिन जितना जिस प्रकार से हम कर सकते थे वह साथ बैतर प्रबंदन किया यही कारणे के पहले की तुलना में उज्जयन और हमारा प्रदेश बहुत अच्छी स्थितिम आया है यह सदेव बना रहे है और सब दिर दिर है और जो नियत किया गया है कि एक तो वेक्सिन लगाना मस्ट है मास्क लगाना है मास्क के साथ दूरी के साथ दरसन करना है यह बात सही है कि हमको जब तक हम यह सावधानी रखेंगे तब तक हमारा जो मूल बचाव है वह बच्चेगानी लेकिन यह बात सही भी है कि वेक् दूरी है दूरी है मास्क है आवश्यक साउधानी हम सबको रखना और बाबा से कामना भी बाबा सबकी रक्षा करें मैं उम्मित करता हूं कि ये करम जारी रहेगा आने वाला स्रावन मासे 25 जुलाई के बाद 26 जुलाई को पहली यात्रा निकलेगी उम्मित करेंगे तब तक क कुछ हाला ठीक होंगे तो हम दुबारा मीटिंग करके कुछ निर्णे करेंगे उज्जे से अरप्रित बढ़ाने के रिपूर्ट